टेंथ मतलब एवरीवन, this is Shobhit Nirwan. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके एसएसटी के लास्ट मिनट टिप्स के बारे में। भैया एसएसटी एक ऐसा एग्जाम है जो कि हर एक बच्चे के सर में दर्द लेके बैठा हुआ है। भैया अगर हम वहां पे ब्लैंक हो गए तो क्या लिख के आएंगे, भैया वहां पे अगर पेपर समझ में नहीं आया तो क्या लिखेंगे, क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो क्या लिखेंगे, ईयर याद नहीं आया तो क्या लिखेंगे, भैया कितने मार्क्स में कितने पॉइंट लिख के आने हैं, भैया पेपर प्रेजेंटेशन कैसे करें, टाइम कैसे मैनेज करें, ये सारी चीजें इस वीडियो के दौरान मैं डिस्कस करूंगा। ज्यादा आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है, 1.5 या 2x पे देखो, मैं भी जल्दी जल्दी बोलूंगा जिससे कि आप जल्दी से वीडियो देखने के बाद अपनी पढ़ाई में कंटिन्यू कर पाए। आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी मैं पॉइंट डिस्कस करूंगा, कितने मार्क्स में कितने पॉइंट लिख के आने हैं। दो मार्क्स का अगर आपके सामने सवाल आ रहा है तो हमें तीन से चार पॉइंट लिख के आने हैं। अब भैया हमें यह समझ में नहीं आएगा, अगर हमारे पास तीन से चार पॉइंट नहीं हुए तो क्या लिखेंगे, अभी बताऊंगा आगे आगे। तीन मार्क्स का अगर हमारे सामने सवाल आ रहा है तो हम चार से पांच पॉइंट लिख के आएंगे। अगर हमारे पास पांच मार्क्स का सवाल आ रहा है तो हम छह से आठ पॉइंट्स यहाँ पे लिख के आ रहे होंगे। इस तरह से लिखेंगे जिससे कि पेज थोड़ा बड़ा बड़ा लगे, क्योंकि ये पांच नंबर का सवाल है। आगे बढ़ते हैं हम दूसरे पॉइंट पे। लिखते रहना जितनी भी बातें यहाँ बता रहा हूं क्योंकि सारी इंपॉर्टेंट होने वाली है। स्टार्टिंग में हाँ दूसरा पॉइंट, जब भी आप पॉइंट में आंसर लिख रहे होते हो, जो कि हम एसएसटी में लिखेंगे ही, पॉइंट के आंसर में कोशिश करो कि जो क्वेश्चन में पूछा गया है उससे रिलेवेंट इंफॉर्मेशन शुरू के दो तीन पॉइंट्स में आ जाए। मतलब कि मान लो हम हमारे सामने पांच नंबर का सवाल हुआ तो हमें पांच नंबर के सवाल में एक दो तीन चार पांच छह सात, मान लो सात पॉइंट्स हमें लिखने हैं पांच नंबर के सवाल में। कोशिश करो कि उस सवाल से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो शुरू के तीन चार पॉइंट्स में आ जाए, जिससे कि जब टीचर इन वाले पॉइंट्स को पढ़े, उसने पहला पॉइंट पढ़ा, दूसरा पढ़ा, तीसरा पढ़ा, चौथा पढ़ा, उसको पता चल गया भाई हाँ इस बच्चे को सवाल के बारे में सब चीज पता है, इस बच्चे को पूरे आंसर की नॉलेज है। ये ना हो कि शुरू में तो हमने टाइम पास कर दिया और आखिरी में हम मेन इंफॉर्मेशन लिख रहे हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? इसी तरह से हम हर एक आंसर्स में कर रहे होंगे। मान लो हमारे पास तीन नंबर का सवाल है, हम चार पॉइंट्स लिखने वाले हैं, तो शुरू के दो पॉइंट में ही सारी की सारी रिलेवेंट इंफॉर्मेशन हमने यहाँ पे डाल दी। समझ में आ गई मेरी बात? दूसरा पॉइंट, हाँ जी। अब आते हैं हम तीसरे पॉइंट पे, रीडिंग टाइम। रीडिंग टाइम में एसएसटी में मेरा ये आ, क्या कहते हैं तजुर्बा रहा है, मेरा ये सजेशन रहेगा कि आप केस बेस्ड सवाल जो है वो मन में सॉल्व कर लो। केस बेस्ड सवाल ऐसे होते हैं जिसमें हम अगर आखिरी में जाके बैठेंगे और हम उसके पढ़ने लग जाएंगे तो हम हड़बड़ी के मारे शायद उसे सॉल्व ना कर पाए, चाहे हम कुछ और लिख के आ जाएं। तो इससे बढ़िया है रीडिंग टाइम में हम खाली बैठे होते हैं, हमने उठाए केस बेस्ड सवाल, केस बेस्ड सवाल में हमने अच्छे से इंफॉर्मेशन पढ़ी जो जो दी हुई है, सवाल उठाए, हमने दिमाग में सॉल्व कर लिया, हमने दिमाग में रख लिया कि हाँ यार इसमें ये लिख दूंगा, इसमें ये लिख दूंगा, इसमें ये लिख दूंगा। तो पेपर अभी शुरू हुआ भी नहीं है और उससे पहले हमने बारह मार्क्स सिक्योर कर लिए। तीन केस में सवाल आएंगे आपके चार चार नंबर के, तो बारह मार्क्स हमने पहले ही सिक्योर कर लिए। तो रीडिंग टाइम में आप ये कर सकते हो। आपके पास कोई और सजेशन हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता दो और बच्चे उसको यूज कर लेंगे। मेरा सजेशन ये रहेगा। आगे अगर हम बात करें तो हाँ, फॉन्ट साइज थोड़ा सा बड़ा रखें हम। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो छोटी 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 हैंड राइटिंग लिखते हैं, उससे क्या होता है कि उसके पास इंफॉर्मेशन बहुत सारी होती है पर वो छोटी छोटी लिखता है तो वो एक दो लाइन में ही समा जाती है। तो कोशिश करना जो छोटी हैंडराइटिंग वाले बच्चे हैं, अपनी फॉन्ट साइज थोड़ा सा बढ़ा लें और पेपर को भरा भरा रखें। एसएसटी एक ऐसा पेपर है जिसमें जितना ज्यादा अपना आंसर शीट भरी होगी उतने ज्यादा अच्छा इंप्रेशन आपका पड़ रहा होगा। ठीक है जी। फिर उसके बाद हर एक आंसर के बाद हम एक लाइन ड्रॉ कर दें, इससे क्या होता है कि वो नीट पेपर लगता है, अच्छा लगता है, पेंसिल से हमने लाइन ड्रॉ कर दी तो। एक और चीज यहाँ पे हमने छोड़ दी शायद कि इंपॉर्टेंट वर्ड्स को आप अंडरलाइन कर दें, ये हर एक पेपर में हम कर रहे हैं, इसमें भी करेंगे, जिससे कि टीचर ज्यादा टाइम ना दे। उसने देखा अच्छा अच्छा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन यहाँ पे लिखी हुई है, उसने टिक टिक करा, आगे बढ़ गई वो, ठीक है, या बढ़ गया जो भी चेक कर रहा होगा। अगले पेज पे चलते हैं। भैया कौन सा सेक्शन हमें पहले करना है? यहाँ पे मेरा ये सजेशन रहेगा कि आपका जो भारी नंबर वाले सेक्शन है जिसमें बहुत ज्यादा मार्क्स आपको मिल रहे हैं, वो सेक्शन आप पहले ही कर लो। क्यों कर लो? जब आप पहले सुबह सुबह जाते हो तो आपका माइंड फ्रेश होता है, आप आराम से बैठे होते हो, आप हैंडराइटिंग अच्छी लिखते हो। तो अगर आपने शुरुआत में पांच मार्क्स वाले सारे सवाल कर दिए और वो भी अच्छी हैंडराइटिंग में, आपकी हैंडराइटिंग अच्छी है, आपने उन सबको एक अच्छे स्ट्रक्चर में लिखा है, आपने उन सबको आ, क्या कहते हैं बिल्कुल टू the point लिखा है और आपने रिलेवेंट इंफॉर्मेशन भरी हुई है, पूरा पेज भरा हुआ है, अच्छे अच्छे फॉन्ट में लिखा हुआ है, आपने बड़े बड़े फॉन्ट में लिखा हुआ है, तो आपके पास शुरुआत में ही पांच मार्क्स के सारे सवाल हो जाएंगे, तो आपके दिमाग में एक रिलीफ रहेगा। और दूसरी बात यह रहेगी कि इतना अच्छा पेपर प्रेजेंटेशन रहेगी तो शायद टीचर भी इंप्रेस हो जाए। तो आप ये कोशिश करना कि सबसे पहले आप पांच मार्क्स वाले सवाल कर रहे हो, फिर उसके बाद आप तीन मार्क्स वाले कर रहे हो, फिर आप दो मार्क्स वाले कर रहे हो, फिर आप एक मार्क्स वाले कर रहे हो। अगर इसमें ज्यादा टाइम चला भी गया तो अगर छूटेंगे भी तो एक मार्क्स वाले छूटेंगे। मान लो आपने ऐसे शुरू करा तो छूटने के चांसेस हैं कि पांच मार्क्स वाला छूट जाए। तो इसलिए ये जो आपकी प्रायोरिटी है कि सबसे भारी मार्क्स वाले, फिर उससे कम वाले, उससे कम वाले, उससे कम वाले, और इसी में बीच में कहीं पर भी आप केस बेस डाल सकते हो। कोशिश ये करना, हर हर पेपर में मैं बोलता हूं कि आपका जो सेक्शन आप शुरू कर रहे हो, मान लो आपने सेक्शन सी हेडिंग डाली पेपर के ऊपर, जो सेक्शन आप शुरू कर रहे हो उसके सारे सवाल इसी हेडिंग के नीचे हो, ठीक है। मान लो अगला पेज भी है तो इसके नीचे हो। फिर उसके बाद मान लो आपने सेक्शन बी शुरू करा और आपने ऊपर हेडिंग डाली सेक्शन बी, तो ऐसा ना हो कि सेक्शन सी का सवाल यहां डाल दिया, बी का यहां डाल दिया, ऐसे मिक्स ना हो। इसमें कहीं मार्क्स नहीं कटते हैं, पर यह है कि टीचर क्या है उसको हम थोड़ा सा आरामदायक चेकिंग एक्सपीरियंस देंगे तो वो शायद अच्छे आपको नंबर दे रहा होगा। तो ये हो गया कि कौन सा सेक्शन हमें पहले करना है। इसके बाद कुछ कुछ एडिशनल पॉइंट्स जो मेरे को दिमाग में आपको रखने होंगे। हम क्या करते हैं, पहला वर्ड पढ़ते हैं, अरे यार ये तो पता हुआ है एनसीईआरटी का सवाल है, पर कई बार क्या होता है वो थोड़ा सा घुमा देते हैं। तो एक बार अच्छे से रीड करना, तसल्ली से हौले हौले पूरे क्वेश्चन को रीड कर लेना। ये ना हो कि पूछा कुछ और है, हम कुछ और लिख के आ गए, क्योंकि हमें तो यही पता था, हमें तो लग रहा था यही क्वेश्चन है, तो इसलिए हमने पूरा क्वेश्चन अच्छे से रीड करें। पेपर के पीछे भी देख लें कि कोई क्वेश्चन ना छूट गया हो या फिर कोई रेलेवेंट इंफॉर्मेशन हो जो छूट ना गई हो। ईयर की अगर हम बात करें तो आपने वो TIMELINE Booklet जो मैंने दी थी वो डाउनलोड कर ली होगी, नहीं डाउनलोड करी तो आप नीचे एक बार डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो, उसमें सारी की सारी टाइमलाइन स्टोरी के हिसाब से हमने डाल रखी है।
पर जरूरी नहीं है अगर नहीं पूछा है सवाल में कि ईयर मेंशन करो और हम भी बैठ के ईयर मेंशन कर रहे हैं, क्यों रिस्क लें, क्यों सिल्ली मिस्टेक डालें भाई। अगर हमें याद ही नहीं है ईयर, अगर या तो हम 110% कॉन्फिडेंट हैं कि हमें ईयर याद है तो हम लिख देंगे, पर अगर सवाल में नहीं पूछा है तो जरूरी नहीं है लिखना। ठीक है, मेरी बात समझ में आ रही है? अगर उसने स्पेसिफिकली मेंशन करा है कि आपको ईयर भी मेंशन करना है तो बात अलग है, पर हम जबरदस्ती आ, क्या कहते हैं अपने पैर पे कुल्हाड़ी ना मारे। तीसरी चीज, don't leave any question blank. कोई भी सवाल छोड़ के नहीं आना है। आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, बिल्कुल ब्लैंक हो गए हो, आपको ये पता है कौन से चैप्टर से सवाल है, ठीक है, कुछ भी लिखा हो उस चैप्टर के बारे में, भाई आधा एक नंबर भी बहुत मैटर करता है। ऐसा ना हो कि हम बिल्कुल ही छोड़ के आ जाए और वो आधा एक नंबर भी ना मिले। जितने नंबर हम सिक्योर कर सकते हैं उतने करें। जो भी लिख के आ रहे हो लिख के आओ, जो भी दिमाग में आ रहा है लिख के आ जाओ। ऐसा ना हो कि हम कोई भी सवाल खाली छोड़े, कोई खाली नहीं छोड़ना, सब भर के आएंगे हम। समझ में आ रही है मेरी बात? एंड मोमेंट तक लड़ना होता है पेपर से, जब तक टीचर आके छीन के नहीं भाग जाता ना तब तक लिखते रहो। ये मेंटेलिटी से हम पेपर देने जाएं। टाइम मैनेजमेंट के लिए मैंने आपको सबसे पहले ही बता रखा है कि आपके पास अराउंड एक मार्क्स के लिए दो मिनट होते हैं, तो इसी हिसाब से हम रखें कि सेक्शन वाइज हमने टाइम डिवाइड कर लिया कि भाई ये वाला सेक्शन अगर बीस मार्क्स का है, मान लो सेक्शन नंबर बी है, एज्यूम करो बीस मार्क्स का है, एक मार्क्स के लिए दो मिनट है तो बीस मार्क्स के लिए चालीस मिनट है, तो इस चालीस मिनट में हम ये वाला सेक्शन करें। ये मैंने पिछले जो वीडियो है बार बार मैं रिपीट नहीं करूंगा, आपको बता रखे हैं। तो टाइम आप ऐसे मैनेज कर सकते हो। जो आपका लास्ट में रिवीजन टाइम है उसमें एक चीज ध्यान रखना जो बहुत बड़ी सिल्ली मिस्टेक होती है कि हम हर एक आंसर के साइड में वो नंबर मेंशन कर दें कि कौन सा सवाल का ये आंसर हमने लिखा है। कई बार क्या होता है, हम जल्दबाजी में बहुत एक्साइटमेंट में लिख देते हैं पूरा आंसर और वो नंबर ही मेंशन करना भूल जाते हैं कि ये कौन सा आंसर है। इससे कई बार नंबर कट जाते हैं, कई बार नहीं कटते हैं। भाई टीचर अगर अच्छे मूड में है तो पहचान लेगा अच्छा इसका सवाल इसने यहाँ पे कर रखा है। पर हम जितना आसानी रखें टीचर को उतना आ, सही रहेगा। टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है, ठीक है। हर वीडियो में बोलता हूँ, हर पेपर में बोलता हूँ, ये पेपर जो है ये पहली नीची प्रायोरिटी है, पहले आप हो, ठीक है। तो आप अपने आप को, अपनी हेल्थ को अच्छा रख के जाएंगे, बिल्कुल भी किसी से डिस्कशन नहीं करेंगे तेरा कितना हो गया मेरा कितना हो गया। हमने जितना करा है हम उसमें बेस्ट है। कम पढ़कर भी जो फोड़ के आए उसे एक लेजेंड कहते हैं, और आप सभी एक लेजेंड हो। तब तक के लिए वही पढ़ना है, फोड़ना है, कहर मचा देना है, आग लगा देनी है। बाय, टेक केयर, अच्छे से पढ़ाई करो, ठीक है। रात भर पढ़ने मत पढ़ना बैठ के, जितना हो गया ठीक है, आराम से सात आठ घंटे की नींद लेंगे, सुबह फ्रेश होके अच्छे से पानी वानी लेके और एग्जाम सेंटर में जाके आग लगा के आएंगे, ठीक है, जला देना पेपर। बाय, टेक केयर, मिलते हैं अगले पेपर में। बेस्ट ऑफ लक, ठीक है। तुम्हारा भैया हमेशा तुम्हारे साथ खड़ा है, दसवीं में, दसवीं के बाद भी। बाय, जाओ, मिलते हैं अगले पेपर में, बाय।